घर में मनुसियत लाती है ये साथ चीजें, आज ही निकाले इन्हें घर से बाहर वर्ना हो जाओगे कंगाल, वास्तु शास्त्र के अनुसार, घर को वास्तु दोश से बचाए रखने के लिए सिर्फ सही दिशा का होना ही जरूरी नहीं है, बलकि घर की दिवारों और घर में रखी चीजों पर भी खास ध्यान देने की जरूरत होती है, घर का वास्तु सही हो और वास्तु के अनुसार घर में सजावट की चीजे रखी गई हो, तो सुख समृद्धी बनी रहती है, वहीं घर में यदि आपको सुकून की नींद, अच्छा सेहतमंद भोजन और कुछ चीजे भी परिवार की तरक्की में बाधा बन सकती हैं, ऐसे में आईए आज जानते हैं कुछ ऐसी ही चीजों के बारे में, जिन्हें तुरंत घर से निकाल फेकना चाहिए, लेकिन उससे, पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता का आशिरवाद आप पर ब उटा हुआ शीशा नकारात्मक और जा और दुरभाग्य को आकर्शित कर सकता है, ऐसे में घर में मौझूद सदस्यों के जीवन में बुरा असर पड़ता है, तरक्की के साथ आर्थिक स्थिती पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, इसलिए तुरंत ही तूटा हुआ शी ऐसे में उस घर रहने वाले लोगों को संबंदित तनाव और दुरभाग्य का कारण बन सकता है, ऐसे में नकारात्मक और जा पीछे नहीं छोड़ती है, इसलिए अगर घर बंद घड़ी पड़ी है, तो उसे उसे तुरंत ही हटा देना चाहिए, बंद घड़ी आपके समय पर बुरा, असर डाल सकती है, ऐसे में उस घर रहने वाले लोगों को संबंदित तनाव और दुरभाग्य का कारण बन सकता है, ऐसे में नकारात्मक और जा पीछे नहीं छोड़ती है, इसलिए अगर घर कोई बंद घड़ी पड़ी है, तो उसे सही करा ले या फिर उसे हट 3. एंटीक चीजे, वास्तु शास्त्र के अनुसार, अगर आपको एंटीक चीजे लाने का शौक है, तो संभल कर लाएं, क्योंकि ये प्राचीन वस्तुएं अकसर अपने पिछले मालिकों की कहानियां और ओर जा ले कर चलती हैं, इसलिए एंटीक चीजों को घर में लाने स पहले उसका इतिहास जरूर जान लें, क्योंकि ये आपके जीवन में नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है चार, पुराना कैलेंडर, वस्तु शास्त्र के अनुसार, नया साल आने पर नया कैलेंडर तो लगा लेते हैं, लेकिन पुराना फेकने के बजाए संभाल कर रख लेते हैं, लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि पुराना कैलेंडर अतेत का संकेत देते है इसलिए पुराने केलेंडर को घर से हटा देना चाहिए 6. उल्जे हुई तार वास्तू के अनुसार डेस्क पर या काम करने की जगा पर लाप्टॉप, फोन चाज या अन्य बिजली के उपकरनों के तारों को उल्जा कर नहीं रखना चाहिए इससे नकारात्म कोर्जा पैदा होती है और इसका असर आपके करिया और धन पर पढ़ सकता है 7. महाभारत की तस्वीर या पेंटिंग वास्तू शास्त्र के अनुसार, घर में कभी भी महाभारत के किसी भी प्रसंग की तस्वीर या चित्र नहीं लगानी चाहिए मान्यता है कि घर में महाभारत की तस्वीर लगाने से ग्रेह क्लेश बढ़ सकते हैं और घर में तनाव का माहौल बनता है 8. फटे पुराने कपडों की पोटली घर में अक्सर फटे हुए कपड़े या घिसे पुराने कपडों की एक पोटली बांध कर रख देते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं घर में मौजूद इस तरह के कपडों की पोटली घर में नकारात्मा कूर्जा का निर्मान करती है इस तरह के कपडों को या तो दान में दे देना चाहिए या फिर किसी को उप्योग के लिए दे देना चाहिए 9. देवी देवताओं की पुरानी मूर्ती देवी देवताओं की फटी या पुरानी तस्वीरे या फिर खंडित मूर्ती रखना भी वास्तु शास्त्र के हिसाब से वास्तु दोश माना गया है इससे आर्थिक हानी तो होती ही है साथ ही ऐसा भी माना जाता है कि देवी देवताओं की पुरानी मूर्तियां शाप देती हैं मंदर में एक ही देवी देवता की तीन से तीन मूर्तियां रखना वास्तु दोश होता है इसलिए हमेशा घर में भगवान की साफ सुत्री और नई मूर्ति ही रखनी चाहिए 10. घर की छट रखें साफ घर की छट पर गंदगी होना या उस पर फाल्तू का सामान रखने से भी वास्तू दोश लगता है ऐसा कहा जाता है कि घर की छट पर पड़ी गंदगी से भी आर्थिक तंगी होती है इतना ही नहीं इससे परिवार की बरकत पर भी बुरा असर पड़ता है घर की छट पर कबाड़ा या फाल्तू समान बिल्कुल न रखें इससे परिवार के सदस्यों पर बुरा प्रभाव पड़ता है और पित्री दोश भी उत्पन होता है 11. तूटी हुई अलमारी तूटी हुई अलमारी आर्थिक तंगी का कारण बनती है इसलिए कहा जाता है कि घर या दुकान में किसी भी तरह की तूटी हुई अलमारी नहीं होनी चाहिए इतना ही नहीं वास्तू में बताया गया है कि अलमारी का काम हो जाने के बाद उसे बंद कर देना चाहिए में सौभाग्य फंस जाता है, इसलिए घर को हमेशा साफ रखना चाहिए. घर में बने मकडी के जालों को एकदम से साफ कर दी. अन्यता ये आपके अच्छे दिनों को बुरे दिनों में बदल सकते हैं. घर या दुकान में लगने वाले मकडी के जाले अशुब होते हैं, इसल की बिना फल फोल के पेड, दूबती नाव, नगन, जंग में लहराती, तलवार, शिकार के दृष्य, इंद्रजाल, कैद हाथी, उदास या रोते हुए लोगों की तस्वीरें भी घर में कभी नहीं रखनी चाहिए. 14. खाली कुरसी भी नकारात्म कूर्जा का कारण बनती हैं, जिसका असर परिवार के सदस्यों और उनकी प्रगती पर पढ़ता है. ऐसे में पुरानी या बेकार डाइरी को तुरंत बाहर फेक दें. 16. पुराने अखबार ज्यादातर घरों में रद्धी के तौर पर पुराने अखबार एकठा किये जाते हैं. लोग अपने अपने तरीकों से इन रद्धी का इस्तिमाल करते हैं. वास्तु के अनुसार, रद्धी का धेर घर में समस्याएं लेकर आता है. पुराने अखबारों में धूल, मिटी, जम और नमी वाली जगह पर रखने से कीड़े मकोडे पनपने का डर रहता है। एक तरीके से ये घर में नेगेटिव एनरजी पैदा करता है। अगर आपको भी घर में पुराने अखबार एकट्था करने की आदत हो तो इसे जितनी जल्दी हो सके बदलने। घर की नेगेटिव एनरजी से परिवार में कलह होती है, तरक्की में बाधा आती है और घर के सदस्यों को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ता है। अगर आपके भी घर में लंबे समय से पुराने अखबार पड़े हैं तो उन्हीं आज ही बाहर फेक दे या कबाडी को दे दें। 17. खराब ताले घर में पुराने खराब पड़े तालों को नहीं रखना चाहिए, वास्तुशास्त्र में इसे बहुत अशुब माना जाता है। 18. खराब पुराना ताला ना रखें। 19. शोर करते दरवाजे. घर के दरवाजे खुलते या बंद होते समय शोर करे तो इसे वास्तु शास्त्र में अच्छा नहीं माना जाता है. कहते हैं कि घर के दरवाजे आवाज करे तो ऐसे घर का सारा पैसा घर के क्लेशों को सुझाने में लग जाता है. साथ ही घर में लगातार, नकारात मकता आती रहती है, ऐसे दर्वाजों को ठीक करवाना चाहिए 20. बहता हुआ नल वास्तु शास्त्र के अनुसार बहते हुए नल को अशुब माना जाता है कहते हैं कि जिस प्रकार नल में से धीरे धीरे कर पानी निकलता है वैसे ही धीरे धीरे घर का सारा पैसा भी पानी की तरह फालतू जगहों पर खर्च हो जाता है घर में अगर ऐसे नल हों तो उन्हें तुरंत बदल देना चाहिए 21. खराब जूते चपल वास्तु शास्त्र में जूते चपल का संबंद संघर्ष से माना गया है जीवन में संघर्ष को कम करना चाहते हों तो जूते चपल ठीक रखें घर में पुराने, फटे या खराब जूते चपल रखने से संघर्ष और बढ़ सकता है इससे हर छोटे मोटे काम में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी घर में अगर पुराने या फटे जूते चपल हैं तो इनहीं घर से बाहर निकाल दी ऐसे जूते चपलों को शनिवार को हटाएं इससे शनी की अशुब दशा कम होती है भले ही आपके पास जूते चपलों की संख्या कम हो लेकिन वो सही हालत में होने चाहिए 22. तूटा हुआ फनीच घर में तूटा हुआ फनीच या गमले नहीं रखने चाहिए क्योंकि इससे घर में नकारात्म कूर्जा आती है जो फनीच या गमले उप्योग में ना हो उन्हें बाहर फिक देने चाहिए 23. जानवरों की मूर्ती और पेंटिंग वास्तू शास्त्र के मुताबिक कपलस के कमरों में सुव, पक्षी, बाग, कौवे और कबूतर जैसे जंगली जानवरों की मूर्ती और पेंटिंग नहीं रखनी चाहिए क्योंकि ये हिंसा का प्रतीक मानी जाती है ये तमाम जानकारी जनरुची को ध्यान में रखकर दी जा रही है, जोतिश और धर्म के उपाय और सलाहों को अपनी आस्था और विश्वास पर आजमाएं विडियो का उदेश्य मातर आपको बहतर सलाह देना है, इस संदर्ब में हम किसी प्रकार का कोई दावा नहीं करते हैं दोस्तों आज की हमारी विडियो आपको कैसे लगी, हमें कमेंट करके बताएं अगर आपको हमारी विडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जै मा लक्ष्मी जरूर लिखें